नमस्कार दोस्तों अमरी यूटूब चैनल में फिर से आज बहुत बहुत स्वागत है हाँ दोस्तों आज का टॉपिक रहेगा कि आखों को बड़ी और चमकदार बनाने के कुछ घरेली उपाई जी हाँ दोस्तों हर लड़किया या महिला सुंदर दिखना चाहती है ये चेहरे में यदि आखे बड़ी हो और चमकदार हो तो चेहरे की सुंदरता में चार चान लग जाता है दोस्तों बड़ी आखों के साथ चेहरा बहुत ही सुंदर दिखाई देता है बड़ी आखों लोगों को अपनी तरफ आकशित करती है हर कोई चाहता है कि उसकी आखे सुंदर और चमकदार दिखे यहाँ पर हम जानेगे कुछ ऐसे उपाए दोस्तों की आखों को किस तरह चमकदार बनाए जी हाँ दोस्तों क्योंकि आखों को चमकदार बनाएंगे तो आपकी जो खुबसूरती पर चार चांद लग जागा तो में कुछ असान उपाय आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो दोस्तों शुरुआत करते हैं आखों को सुंदर बनाने के लिए एक खीरा लीजिए उसको काट कर गोल अकार में काट लीजिए और पतले पतले काट लीजिए उसको काटने के बाद अपनी आखों बंद करके गुलाब जल की दो बुंदे आखों में डाले इससे सुबह आखे में जमी गंद की निकल जाएगी जिससे की आपकी आखे बिल्कुल फ्रेश मसूस करेगी और चमकदार भी दिखेगी दोस्तों गुलाब जल हमारी तवचा के लिए बहुती लागदायक होता है रात को सोने से पहले अपना मेकप जरूर हटा दें क्लीजिंग मील्क आखों को आसपास की जगह पर मले और गीली रूई में पोंच ले मेकप हटाने के लिए यदि आप नॉर्मल पानी से इस्तमाल करते हैं तो यह बहुती अच्छी बात है दोस्तों अगर आप आखों के नीचे काला गेरा है और रुखापन भी है तो आप रोज आखों के आसपास शुद्ध बादाम का तेल से हलकी मालिश करें और इसके लिए रिंग फिंगर और उंगली का इस्तमाल करें मालिश सदे एक दिशा में ही करनी है दोस्तों मालिश के बाद तेल के 15 मिट लगा रहने दे फिर भ आखे पपितों को गुद्धा मैश कर लें इसमें एक बुंद शहद मिलाएं इससे आखों के आसपास लगाकर 10 मिट तक रखें और 5 मिट बाद हटा लें इससे वहां की तवचा निखर आएगी और आपका जो आखों की नीचे जो काला घेरा है वो हट जाएगा और आखे खटा दें ऐसा करने से आखों के चारों ओर का काले घेरे खतम हो जाते हैं और आपकी आखे सुंदर दिखाई देशी हैं दोस्तों बदाम और दूद का पेश्ट तयार करें और इसे 10 से 20 मिट तक आखों के नीचे लगाकर रखें और फिर ठंडे पानी से धोलें ये भी काल काले घेरे का दूर करने का एक अच्छा उपाई है थोड़े से शहद में अंडे का जो सफेर हिसा आता है उसे निकाल कर आखों के चारों लगाए और 20 मिट बार धोलें इससे आखों की आसपास की तुचा रंग साफ होगा और आखों को एक अलग चमक सी मिलेगी कम सोने की वज़े से भी आखों के चारों तरफ काले घेरे आ जाते हैं और आखों की खुबसूरती के लिए अराम या नींद का पूरा करना बहुत जरूरी है सोते समय आपकी आखे बंद होती है जिससे इन्हें प्राक्तिक निखार और नमी मिलती है इसलिए कम से कम हमें रोजाना 7- 8 घंटे की नीद पूरी करना चाहिए ताजी आलू के चिलके और उसे गोल काट लेना है और काट कर अपनी आखों के उपर 5-10 मिट तक रखना है ऐसे करने से आपकी आखे बड़ी और चमकदार हो जाती है ऐसे निमीत करेंगे 15 दिनों तक तो आपका आखों की चमकदार बन जाती है तो यह नुक्सा नया नहीं है बचपन सभी लोग काजल लगाया करते थे दोस्तों यह चोटी से वीडियो कैसे लगी तो प्लीज गिव था थमसा फॉर माई वीडियो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं तब तब के दोस्तों नमस्कार